स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। तो आज क्लास 10 के गणित प्रश्नावली आठ दशमलव दो, तो आठ दशमलव दो अभ्यास को आज हल करके बताया जाएगा। तो अभ्यास हल करने से पहले आपको त्रिकोणमिति अनुपात का मान याद रखना बहुत ज़रूरी है। जब आपको मान याद रहेगा तभी जाकर के प्रश्नावली आठ दशमलव दो को आप सभी विद्यार्थी हल कर सकते हैं। तो पहले मान को आप लोग याद कर लीजिए और मान निकालना सिखाया जाएगा कैसे आपको मान याद किया जाएगा। तो पहले आप लोग ऐसे कॉलम जो बना हुआ है, पहले अपने कॉपी में जो है ऐसे कॉलम को पहले बनाना पड़ेगा और कॉलम जब बन जाएगा तो यहाँ पर लिखेंगे कोण। कोण का मतलब होता है यहाँ पे जो है थीटा। कोण को किससे प्रदर्शित करते हैं? थीटा से। और ये जीरो अंश है, तीस अंश है, पैंतालीस अंश है और साठ अंश है और नब्बे अंश है। तो अब यहाँ साइन जीरो का मान क्या होता है, साइन तीस का मान क्या है, साइन पैंतालीस का क्या है, साइन साठ का क्या है और साइन नब्बे अंश का मान क्या होता है, मतलब आपको याद रखना है। जब आपको मान याद रहेगा तो प्रश्न लगाने में क्या होगा, आसानी होगा। तो याद रखिएगा साइन जीरो अंश का मान जो होता है जीरो होता है। याद रखिए साइन जीरो अंश का मान क्या होता है, जीरो होता है। और साइन तीस अंश का मान याद रखेंगे एक बट्टा दो होता है। साइन तीस अंश का मान एक बट्टा दो। और साइन पैंतालीस अंश का मान होता है एक बट्टा जो है करनी में अंडर रूट इसको बोला जाता है, एक बट्टा अंडर रूट जो है दो होता है। और साइन साठ अंश का मान जो होता है करनी में तीन बटा दो होता है। करनी तीन बटा का हो जाएगा या दो हो जाएगा। नब्बे अंश का मान एक होता है। तो याद हो गया होगा साइन जीरो का मान जीरो होता है, तीस का मान जो है एक बटा दो होता है और पैंतालीस का मान जो होता है एक बटा करनी में दो होता है, साठ अंश का मान जो है करनी तीन बटा दो होता है, नब्बे का एक होता है। अब इसका उल्टा लिख देंगे, जैसे यहाँ एक है तो यहाँ एक आ जाएगा, कितना आसान है। तो अब पूछा है का जीरो अंश का मान क्या होगा, तो कहेंगे एक होता है। अब इसका उल्टा जो यहाँ एक था तो एक यहाँ आ गया। अब यहाँ लिखेंगे, क्या लिखेंगे, करनी में तीन बटा दो और यहाँ लिखेंगे एक बटा करनी में दो और यहाँ लिखेंगे एक बटा दो और यहाँ आ जाएगा जीरो। बस एक लाइन ऐसे याद करेंगे और एक लाइन इसका क्या करेंगे, उल्टा याद करेंगे। तो कास जीरो अंश का मान अगर कितना है तो कहेंगे कास जीरो अंश का मान एक होता है। कास तीस अंश का मान जो होता है करनी में तीन बटा दो होता है और कास पैंतालीस का मान जो होता है एक बटा करनी में दो होता है। तो इसका मतलब यह हो गया कि साइन का पैंतालीस का मान और कास पैंतालीस का मान आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो यहाँ से एक प्रश्न परीक्षा में पूछा जाता है कि साइन और कास में कितने अंश के मान आपस में बराबर होते हैं, तो याद रखिएगा कि साइन का मान और कास का मान जो है 45 अंश के मान जो है आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। और यहाँ जो है कास साठ अंश का मान क्या कहेंगे, एक बट्टा दो हो जाएगा। और कास नब्बे अंश का मान क्या होगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो समझ में आ गया होगा, बस एक लाइन ऐसे चलेंगे और एक लाइन इसका क्या है, उल्टा है। अब यहाँ टेन, टेन ज़ीरो अंश का मान क्या होता है, तो कहेंगे टेन ज़ीरो का मान ज़ीरो होता है। टेन तीस का मान क्या होता है, तो एक बट्टा जो है करणी में जो है तीन होता है। और यहाँ पैंतालीस का एक होता है, पैंतालीस का क्या होगा, एक होगा। और साठ अंश का जो है करणी में तीन होता है। नब्बे अंश का इन्फानाइट होता है, इसको अनंत भी कहा जाता है, याद रखिएगा अनंत, या इसको इन्फानाइट बोला जाता है, इन्फानाइट भी कह सकते हैं और अनंत कह सकते हैं। अब यहाँ पे इन्फानाइट यहाँ आ जाएगा, इन्फानाइट, और यहाँ का बनेगा करणी में तीन हो जाएगा और यहाँ पर एक हो जाएगा और यहाँ एक बट्टा जो है करणी में तीन हो जाएगा और जीरो वाला यहाँ पे आ जाएगा। मतलब एक लाइन ऐसे चलेंगे, इसी का उल्टा लिख देंगे। तो काट जीरो का मान अगर पूछा जाए तो क्या कहेंगे, काट जीरो का मान इन्फानाइट है और काट तीस का मान जो है करणी में तीन है और काट पैंतालीस का मान एक है और काट जो है साठ अंश का मान जो है एक बट्टा करणी में तीन है और काट नब्बे अंश का मान क्या है, जीरो है। मतलब ये एक लाइन टेन का आपको याद हो जाए तो काट का जो है आप लोग याद कर सकते हैं, इसका उल्टा लिखना है। और इसमें भी एक प्रश्न आ जाता है कि टेन और काट में कितने अंश के मान बराबर होते हैं, तो टेन और, और टेन और काट में देखेंगे तो पैंतालीस अंश का मान जो होते हैं ये आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो इसको आप लोग याद रखिएगा कि 45 अंश का मान जो है टेन और काट में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। अब ये कोसेक का, कोसेक जीरो का मान क्या होता है, तो ये साइन वाला मान का उल्टा कर देंगे, तो जीरो का जब उल्टा करेंगे तो इन्फानाइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, इन्फानाइट। और दो बट्टा एक का उल्टा करेंगे तो क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। दो बट्टा एक, एक जो है नीचे छोड़ सकते हैं। और ये क्या हो जाएगा, करणी में जो है दो हो जाएगा, करणी में दो हो गया। और इसका उल्टा क्या हो जाएगा, दो बट्टा जो है करणी में जो है तीन हो जाएगा और एक का उल्टा जो है एक हो जाएगा। मतलब इसका व्युत्क्रम कर देंगे, जीरो का व्युत्क्रम इन्फानाइट होता है, एक बट्टा दो मतलब दो ऊपर जाएगा, वन नीचे जाएगा, तो दो बट्टा एक, एक को छोड़ सकते हैं। और एक करणी दो ऊपर गया, नीचे वन आ गया, करणी दो हो जाएगा, दो बट्टा करणी में तीन और वन का उल्टा वन हो जाएगा। मतलब कोसेक का जो मान होता है वह साइन के मान का क्या होता है, व्युत्क्रम होता है। अब यहाँ से चाहे तो आप उल्टा लिख सकते हैं, यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन हो जाएगा। वन के बाद से यहाँ क्या होगा, दो बट्टा जो है करणी में तीन हो जाएगा और यहाँ करणी में दो रहेगा, यहाँ पे दो हो जाएगा और यहाँ पे जो मान आया इन्फानाइट आ गया। तो यह मान जो है निकल गया। ये मान को आप सभी विद्यार्थी पहले नोट कर लीजिए, ऐसे शॉर्ट स्क्रीन भी ले लीजिए और अपने कॉपी में जरूर इसे नोट कीजिए और इसे दो बार तीन बार पढ़िए। आपको मान याद करना बहुत ही ज़रूरी है। जब मान आपको नहीं याद रहेगा तो आप प्रश्नावली आठ दशमलव दो नहीं हल कर पाएंगे। इसलिए पहले आप सभी विद्यार्थी इस मान को आप लोग याद कर लीजिए। जब मान याद हो गया तो समझिए प्रश्नावली आठ दशमलव दो जो है बहुत ही क्या हो जाएगा, सरल हो जाएगा। तो अब सीखेंगे प्रश्न नंबर एक।
तो यह प्रश्न नंबर जो एक है आठ दशमलव दो का जो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित के मान निकालिए। अब यहाँ निम्नलिखित का जब मान हमको निकालना है तो कैसे मान निकाला जाएगा? तो यहाँ पहला क्वेश्चन है साइन साठ अंश है, कास जो है तीस अंश है, प्लस साइन तीस अंश है और कास जो है साठ अंश है। तो जब ये मान आप लोग को याद रहेगा तभी तो यहाँ मान भर पाएंगे, जब मान आपको नहीं याद रहेगा तो यहाँ मान आप इसको नहीं भर पाएंगे। इसलिए जो ऊपर मान बताया गया है इस मान को आप लोग अपने कॉपी में लिख करके इसको याद जरूर कर लीजिए। अब यहाँ पे किसका मान भरेंगे, पहले साइन साठ अंश का मान भरेंगे। तो साइन साठ अंश का मान एक बार देख लीजिए कि साइन साठ अंश का मान होता क्या है। तो साइन साठ अंश का मान क्या होता है, करणी में तीन बटा दो होता है। तो अब यहाँ पे साइन साठ अंश का मान क्या रखेंगे, करणी में तीन बटा जो है दो रख देंगे। ये किन का मान है, साइन साठ अंश का मान है। अब किसका मान रखेंगे, तो कास तीस अंश का मान रखेंगे। तो कास तीस अंश का भी देख लीजिए, कास तीस अंश का मान क्या होता है, तो कास तीस अंश का मान करणी तीन बटा जो है दो होता है। तो यहाँ साइन जो है साठ अंश का रखे और यहाँ पे जो रखें कास जो है तीस अंश का मान करणी में तीन बटा दो हो गया, प्लस हो जाएगा। और साइन तीस अंश का मान, तो साइन तीस अंश का भी देख लीजिए, साइन तीस अंश का मान क्या होता है, तो एक बटा दो होता है और कास साठ अंश का मान जो है एक बटा दो होता है। तो यहाँ पे दोनों मान रख लेंगे तो साइन तीस अंश का मान जो है एक बटा दो हो गया और साइन कास साठ अंश का मान भी एक बटा दो हो गया। तो ये मान जो रखा जा रहा है, तो जब आपको मान याद रहेगा तभी इसको हल कर पाएंगे ना, तो इसलिए पहले आप लोग मान को याद कर लीजिए। अब मान रखने के बाद से इसको हल करेंगे। तो करणी तीन का गुणा जब करणी तीन में करेंगे तो तीन तरीका का हो गया नौ हो जाएगा। तो ये करणी में जो है नौ हो जाएगा, करणी नौ हो गया, बटा हो जाएगा दो दूना क्या होगा, दो दूना ये चार हो जाएगा, प्लस हो जाएगा एक एक का नम जो है एक हो जाएगा और दो दूना क्या होगा, तो दो दूना चार हो जाएगा। तो मान समझ में आ रहा होगा कैसे इसको हल किया जा रहा है। जब ये मान को रख लेंगे तो मान को रख करके इसको हल भी करना है। अब करणी नौ का मान क्या होता है, तो करणी नौ का मान तीन होता है, मतलब करणी नौ का जो है या नौ का वर्गमूल इसको बोला जाएगा। तो नौ का वर्गमूल कितना होता है, तो तीन होता है और नीचे क्या बटा में क्या है, चार है, प्लस हो जाएगा और यहाँ पर लिखेंगे एक बटा चार हो जाएगा। तो दोनों का हर को ध्यान से देखिए, दोनों का हर आपस में क्या है, बराबर है। जब आपका हर बराबर है तो क्या किया जाता है, नीचे क्या लिखते हैं, बट्टा में क्या लिख लेंगे, चार लिख लेंगे और तीन और एक जोड़िए तो तीन एक क्या होता है, चार होता है। अब ये चार से चार को काट दीजिए तो चार चार कट गया, क्योंकि तीन और एक जोड़ेंगे तो चार होगा, नीचे का हर बराबर रहता है तो नीचे नीचे क्या करेंगे चार, क्योंकि नीचे हर जब बराबर हो तो इसको नहीं जोड़ा जाता है, ऊपर जोड़ा जाता है। तो तीन एक चार हो गया, चार से चार कट गया, क्या आ गया, तो यहाँ पे आंसर आ गया एक आ गया। तो यही जो है इसका क्या हो गया, आंसर हो गया।
तो समझ में आ गया होगा, तो यहाँ लिख लेंगे आंसर हो गया। पहला क्वेश्चन जो है हल हो गया। तो यह हल कब हुआ, जब इसका मान आपको याद रहेगा तभी हल कर पाएंगे। तो अब सीखेंगे प्रश्न नंबर इसका दो। तो अब यहाँ पे लिखेंगे प्रश्न नंबर दो। अब प्रश्न नंबर दो क्या है, अब इसको भी नोट कर लेते हैं। तो प्रश्न नंबर दो है, दो है टेन स्क्वायर जो है पैंतालीस अंश है, और क्या है प्लस है, और क्या है कास स्क्वायर जो है तीस अंश है, कास स्क्वायर तीस, तीस अंश हो गया, माइनस जो है साइन स्क्वायर जो है साठ अंश है। तो ये प्रश्न नंबर जो है दो है। तो यह प्रश्न नंबर दो में अब यहाँ पे किसका किसका मान रखना है, तो टेन पैंतालीस अंश का मान रखना है, और यहाँ कास तीस अंश का मान रखना है, और यहाँ साइन जो है साठ अंश का मान रखना है। तो अब यहाँ मान को यहाँ पे रखा जाएगा। तो यह दो है तो पहले दो को लिख लीजिए, दो उतर जाएगा, और टेन पैंतालीस का मान, अब टेन पैंतालीस अंश का मान जो है ऊपर एक बार और देख लीजिए कि टेन पैंतालीस अंश का मान क्या होता है। तो टेन देखिए पैंतालीस अंश का मान क्या है, एक है। तो इसमें टेन पैंतालीस अंश जो है देख लीजिए पैंतालीस, टेन के सामने देखिए और पैंतालीस वाले सामने देखिए एक है, तो टेन पैंतालीस का मान आपको एक रख लेंगे। और कास तीस का भी मान देख लीजिए, तो कास तीस अंश का मान जो देखेंगे तो कास तीस अंश का मान क्या है, करनी में तीन बटा दो है, और यहाँ साइन साठ अंश का मान देख लीजिए करनी में तीन बटा दो है। तो यहाँ दो मान है, अब दोनों मान यहाँ पे रखना है, तो कैसे रखेंगे अब, अब यह दो उतर जाएगा, टेन पैंतालीस का मान तो दिखाया है कितना था, तो टेन पैंतालीस का मान एक का वर्ग है। अगर आपको याद हो गया तो बहुत ही अच्छा है, तो इसलिए पहले मान को याद कर लीजिए। अब कास साठ, कास तीस अंश का मान रखेंगे तो कास तीस अंश का मान होता है करनी में जो है तीन बटा जो है दो का क्या है वर्ग हो जाएगा, और यहाँ लिखेंगे माइनस हो जाएगा, और साइन जो है करनी जो है साइन साठ अंश का मान क्या होता है, तो करनी में तीन बटा दो का क्या हो जाएगा, वर्ग हो जाएगा। तो ये तो मान एक क्या किए हैं यहाँ पे रख लिए हैं। अब मान रखने के बाद इसको हल करेंगे। तो अब हल कैसे करेंगे, अब यहाँ बराबर कर लेंगे, यहाँ बराबर करेंगे दो गुणे एक का वर्ग क्या होता है, एक होता है, प्लस हो गया, वर्ग से इसका करनी हट जाएगा, याद रखिएगा वर्ग से करनी हट जाएगा, तो यहाँ क्या बचेगा तो तीन हो जाएगा, और दो का वर्ग जो है चार होता है, दो का वर्ग चार हो जाएगा। अब यहाँ पे लिखेंगे माइनस, और इसका वर्ग से करनी हटा देंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर भी तीन हो जाएगा, दो का वर्ग जो है चार हो जाएगा। तो ये तीन बटा चार जो देखेंगे प्लस में है और तीन बटा चार जो है माइनस है, तो आप यहीं पे इसको क्या कर सकते हैं, काट सकते हैं। अब क्या बचेगा, तो दो एक नम जो है दो एक नम दो बच गया, तो यह दो इसका जो है क्या आ गया, इसका आंसर हो गया। तो प्रश्न नंबर दो भी आप लोग समझ लिए होंगे कैसे इसको हल किया गया। तो प्रश्न नंबर दो बहुत ही क्या है, आसान है। कब आसान है, जब आपको मान याद है तो आसान है, मान नहीं याद है तो आपको बहुत क्या है, कठिन है। तो इसलिए पहले आप लोग मान को याद कर लीजिए।
तो आज हम लोग सीखे हैं दो प्रश्न, प्रश्न नंबर एक और प्रश्न नंबर दो। तो कल जो है हम लोग सीखेंगे प्रश्न नंबर तीन। तो आप सभी विद्यार्थी आज मान को याद कर लीजिएगा, क्योंकि आज हम यहाँ पे दो ही प्रश्न इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि आप लोग को मान नहीं याद होगा, तो इसलिए मान को आप लोग याद कर लीजिए। कल जो है प्रश्न नंबर तीन से लेकर के आगे के सभी प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा। तो आज का वीडियो कैसा था आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी दबाना मत भूलिए, क्योंकि यह लाइव क्लास आपके लिए ही चलाया जा रहा है। तो मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।